और अब हम तृती अध्याय कर्मयोग की चर्चा कर रहे हैं जहाँ पर 26 वेश्लोक में भगवान श्रीकृष्ण कहते हैं अरुजुन को नबुद्धि भेदम जनायेद अग्यानाम कर्वसंगिनाम जोशयेद सर्वकर्मानी विद्वान युक्ता समाचरन ज्यानी पुरश को चाहिए कि कर्मों में आसकती वाले अज्यानियों की बुद्धी में भ्रम उत्पन न करे अर्थाट कर्मों में अश्रधा उत्पन न करे किन्तु स्वयम परमात्मा के स्वरुप में स्थित हुआ सब कर्मों को अच्छी प्रकार करता हुआ उनसे भी ऐसा ही करावे अपने जीवन के माध्यम से उसे यह सिखाए कि यह जो कर्म है यह कर्म हमें कर्म योग के रूप में इश्वर से मिलने का माध्यम बन सकता है क्योंकि बिना कर्म के कोई एक शन भी नहीं रह सकता और इसलिए स्रीकर्ष्ट भगवान ने अरजुन से कहा कि क्योंकि यह नहीं रह सकता तब कर्म करना ही पड़ेगा तो उसे इश्वर समर्पित बुद्धी से करके हम इन बंदन का नाश करें जिन लोगों को ग्यान की प्राप्ति नहीं हुई है वे ग्यान की प्राप्ति के लिए कर्मयो काचरन करें जिने ग्यान की प्राप्ति हो गई उस परमतत्र की प्राप्ति हो गई मोक्ष की प्राप्ति हो गई परमार्त की प्राप्ति हो गई वे भी लोक संग्रह के लिए कायर करें और जो महापुरुष है उनका ये कर्तव हो जाता है कि जिन लोगों क्यों अभी ग्यान की प्राप्ति ने हुई उनकी बुद्धि को भ्रम में न डाले क्योंकि अभी उनकी ऐसी अवस्तानी है कि जहां पर वे कर्मों को छोड़ करके दिन रात इश्वर में लीन रह सकें ऐसे लोगों को वे गलत फैमी न कर दें उनके मन में गलत फैमी पैदा न करें उनका अनुचित मार दर्शन न करें उनको कर्म से विरत न करें क्योंकि जिस तिती पर वे पहुँच चुके हैं उस तिती पर जो लोग नहीं पहुँचे हैं वे भी यदि कर्म करना छोड़ देंगे तो फिर उनको बहुत दुख सहन करना होगा वे विचुत हो जाएंगे अपने मार्ग से न तो संसार का ही सुखने मिलेगा न परमार्त का ही मिलेगा क्योंकि अभी उनका मन उस कर्म को त्यागने के लिए अभी तयार नहीं हुआ है और इसलिए धीरे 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 उस ओर हमें आगे बढ़ना होगा और जिस प्रकार से शीराम कृष्ण उधारन देते हैं कि जब सास् बहुत काम कर बहुत कारे कर उससे कारे करवाती है दिन रात कारे करवाती है पर जब गर्भवती होती है बहू तो सास उसका काम काम कर देती है और जब कुछ मैंने बाकी रहे गए तब तो एकदम काम कर दिया कम क्यों यदि वह काम करेगी और तो फिर ऐसी संभावना है कि जो गर्भस्त जो शिशु है उसको हानी हो और इसलिए उससे बहुत काम-काम करवाती है उसे विश्राम करने के सला देती है जो सास बार-बार बोलती थी काम करने को वही बार-बार अब सला देती है नहीं नहीं विश्राम करो और जब संतानुत्पन हो गई बस बच्चे को ल करके बहुत पुत्रवदु रहती है उसे अब कुछ काम नहीं करना पड़ उसी प्रकार से ज्ञान रूपी जब शिशु का जन्म होता है हमारे मन में हमारे रिदे में उसके बाद फिर कर्म नहीं रह जाता पर उसके बाद भी कुछ ज्ञानी लोग लोक संग्रह की भावना से कर्म करते हैं तो यहाँ पर शिक्रिष्ट भगवान कहते हैं यद्यपी जो ज्ञानी है उसे अब कर्तव करने को कुछ करने को नहीं है उसे परमार्थ की टापती हो गई है फिर भी उसका कर्तव है कि जो अग्यानी जन्हें अभी तक नहीं पहुँ वे इतना ध्यान नहीं देंगे वे भी चाहेंगे कि आप जिस प्रकार से लिन रहेंगे हम भी उसी प्रकार से लिन रहेंगे समाधी में तो इस प्रकार से अपने जीवन के उधारन के द्वारा ये महापुर्शों को चाहिए स्रिक्रिष्ट भगवान कहते हैं कि उनको कर्म में लगाए कर्म से विरत न करें क्योंकि उस कर्म के माध्यम से धिरे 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 वे कर्म का त्याग अच्छी तरह कर सकेंगे कर्म योग का आच्रन करते हुए उस परमात्तों को प्राप्त कर सकेंगे और पिछली चर्चाओं में हम लोगों ने कहा किस प्रकार से भगवान श्री कृष्ण स्वयम उसका उदारन है पहले जनक राजा का उदारन दिया फिर श्री कृष्ण भगवान ने स्वयम का उदारन दिया राजा राम ये भी मानो ये जो राम थे जो कृष्ण थे इस युग में राय रामकुष्ण या अतार स्वयम आते हैं इश्वर्थ तो वे मानो एक उदाहरण के द्वारा अपने उदाहरण को द्वारा प्रस्तुत करते हैं उस कर्मियों की भूमिका को कि इनको अब कुछ बाकी नहीं रहे गया कर्म फिर भी वे इतने अविरत कारे करते हैं जिस प्रकार से एक अग्यानी जितनी ततपरसा से काम करता है उतनी ही ततपरता से वह अग्यानी भी कारे करता है अंतर के वल इतना है कि वह आसकत होकर के कारे करता है जो अग्यानी है और जो ग्यानी है वो अनासक्त होकर गारे करता है उसकी फल के प्रतिस प्रिहा नहीं है नो तो करमा सकती है नो फला सकती है फिर भी ततपरता उस करमयोगी के जीवन में उतनी ही दिखती है जितनी एक अग्यानी के भी तर्म जीवन में यह देखने की बात है बाहर से देखने को तो ऐसा लगेगा कि घोर कर्म में प्रवृत है स्रिक्रिष्ट का जीवन घोर कर्म में प्रवृत परंतु भीतर से पूर्णता अनासक्त अपनी नजर के सामने सारी यादों की सिना का विनाश हो गया प्रवास पाटन में और वे देखते रहे अपनी नजर के सामने अनासक्त हो करके अपने सामने विनाश देखा राजा राम चंदर जी ने वह अनासक्ति का अधुधान प्रस्तुत किया कि किस प्रकार से राजा विशे की सब तैयारी हो गई और अचानक खबर आई राजा दसरत बुला रहे हैं पिता जी और पिता जी तो बोलनी पाए है परन तो कही कही नहीं बता दिया कि तुमारे पिता जी की इनने दो वर्दान दिये थे उनके अब इच्छा है कि तुम भरत को गादी गरती सौप दो राज्य सौप दो और तुम चोदा साल के लिवनवास में चले जाओ सोचिए कल सुबह जिनका राज्या भिशेक होने वाला है सारी तैयारे हो चुकी है सारे शहर में लोग हैं सब खुशी मना रहे हैं आनन्द मना रहे हैं कि जेष्ट पुत्र के रूप में राजा और वैसे भी राम ने तो सारे प्रजाजनों का दिल जित लिया था सब बड़े उमंग में हैं आनन्द में हैं सिता भी आनन्द में हैं सभी लोग आनन्द में लक्षमर भी आनन्द सभी लोग मना रहे हैं कल सुबह राज़ा भी शेक होगा सब तैयारे हो चुकी है और अचानक राजा राम को ये पता लगता है कि कल राज़ा भी शेक नहीं होगा बलकि कल जाना पड़ेगा वनवास 14 साल के वनवास में परन्तु स्विराम चंद्रजी के मुख पर एक छोटी सी भी चिंता की लहर नहीं है अब प्रसनता का भाव नहीं है वरन और भी अधिक प्रसनता का भाव है इतनी अना सकती इतनी अना सकती योन प्रसनताम योन गताभी सेक अता तथान ममलव वनवास दुख अता प्रसनताम योन गताभी सेक अता जब उनको राजा भी राज, कल राज मिलेगा ऐसी ख़बर दी गई तो भी अधिक प्रसनता नहीं दिखाई प्रसनताम योनों गता भी छेकाता, राम नाम संकितन में हम लोग करते हैं हरे कादेशी को प्रसनताम योनों गता भी तेकाता, तथा न ममलव वनवास दुखता और वनवास ज़र करना पड़ेगा उसकी खबर सुनकर के भी किंचित मात्र भी मुख मलान नहीं हुआ यह स्री राम चंदर जी ने घोर कर्म योग किया, रावन का वद्ध किया, राक्षश का वद्ध किया परन्तु पूर्णत अना सकता उसके बाद भी जब राज्य में आए तो केवल प्रजाजनों के हीत के लिए ही काम करना इसलिए उनके राज में कहा गया कि राम राज्य, जो आज भी लोग कहते हैं कि राम राज्य, जैसा राम रे, राम के समय में राज्य था, ऐसा राज्य आए, वो ही है स्ट्रेष्ट राज्य, that is the best administration, सर्वस्ट्रेष्ट अड्मिनिस्ट्रेशन कैसा होगा, राम राज्य ज सररभभ वर्जितह करतावाहीर करतानते लोग वियर राज्यव, ऐ राज्यव इस प्रकार करो कि बाहार से तो लोग ऐसा समझे कि नका करम में बड़ा आवेश है, कि बीतर मन में बिलकुल आवेश नहो, इस प्रकार बाहे हैं, लोगों के दिश्ट्रि में तो तुम करता सम और श्रीकष्ण भगवान चत्याय करतें कि महापुर्शो को ईह कौन की कर्म की हुए इस विरयर फिरत्व उनुकर्मकर्म की ज्ञान की प्राप्ति हो गई अपने उधारण के माध्यम से दूसरे लोगों को कर्म में प्रवृत कराएं उनसे निवृत की आपक्षा निवृती की आपक्षा न रखें जब तक कि उनकी ऐसी स्थिती नहीं हो गई है ग्यान की निश्ठा नहीं आ गई है जहां पर वे निवृती के लिए तैयार हो गया उनका मन तब तक उन्हें कर्म में प्रवृत कराना होगा केवल बोल करनें केवल उपदेश के द्वारा नहीं अपने जीवन के उदान द्वारा और यही काहरे जो राम ने किया था कृष्ण ने किया था अपने अपने यूग में इस बार रामकृष्ण देव ने इसी प्रकार से जैसा कि हमने पिछले वक्त देखा किस प्रकार से उन्हें परमतत्व की प्राप्ती हो गई, कुछ भी प्राप्त करने योगे नहीं था उनके पास सब कुछ प्राप्त हो गया था मुहुर्मू समाधी अवस्था में लीन रहते थे, अब कुछ भी उनको बाकी नहीं रह गया था, फिर भी वे मां से कहते जगदंबा से मां मेरे मन को नीची उतार ताकि मैं भक्तों से बाच्चित कर सकूँ और उस अवस्था में भी जब उनको सब कुछ ग्यान की प्राप्ती हो गई है लोगों के कल्यान के लिए लोगों के दुख को वे देख नहीं सकते और वे कहते हैं मैं के वले एक नहीं बीस हजार ऐसे शरीड छोडने को तयार हूं किसी एक आदमी के दुख को दूर करने के लिए शिराम किष्ण कहते हैं बीस हजार बार नरक में जाने को तयार हूं बीस हजार इस शरीड को चोड़ने को तयार हूं बीस हजार बार किसी दुसरे के दुख को दूर करने के लिए यह अदुद करुणा और उस करुणा से ब्याप्त हो करके इतनी उच्च अवस्था मोहने के बावजूद क्या हम देखते हैं उस समाधी के आनंद को अवर्णी आनंद को अद्वूत आनंद को छोड़ करके वे सामान्य स्थिती में आते हैं सहज अवस्था में आते हैं बक्तों से बाचित करते हैं, इश्वर की बाते करते हैं, उन्हें उपदेश देते हैं, और केवल दक्षिन से बैठ करके करता है ऐसा नहीं, सुबह उन्हें तो उटने की कोई आवश्रकता नहीं थी, उन्हें उनको तो सब प्राप्त हो गया, फिर भी वे तीन बज़े उट रात को तो मानो निंद ही नहीं है, और उस समय भी जब ध्यान करते हैं, और सारी रात जब ध्यान करते हैं, सुबह जब ध्यान करते हैं, सारा दिन भगवान का नाम लेते हैं, किरतन करते हैं, केवल इतना ही नहीं, जाते हैं, घर घर जाते हैं, उनको भगवान का नाम सुन जाने के लिए दक्षिन एसुरे में बैठ करके केवल नहीं जाते हैं कहां कहां पर उस कड़ी धूप में और फिर रामकष्ट देव रोते हुए कहते देखो देखो इस बार मुझे ऐसी देह मिली है इतनी कोमल देह कि मैं पैदल नहीं जा सकता निमाई के समान और नीताई के स समान में पैदल जाकर के लोगों को हरी नाम की लुट नहीं करवा सकता उसका मुझे कितना खेद है हम देखते हैं चैतने महाप्रभू के अवतार में चैतने महाप्रभू निताई और उनके संगी नित्यानंद तो निमाई और नित्यानंद निमाई और नित्यानंद भाई जा रहे हैं, घर घर जा रहे हैं, अरे भाई भगवान का नाम लो, भगवान का नाम लो, एक बार तो भगवान का नाम लो, बेड़ा पार हो जाएगा, भगवान का नाम लो, बस सब पाप खतम हो जाएगे, जवर्दस्ति भगवान का नाम लेते हैं, और कुछ लोग आ करते करते जा रहें ढोल बजाते हैं कितने लोग बोले क्या यह नहीं हां पर खल լली मचा दी है क्या यह भुए धोप बचाया हुआ है क्षकीन परकार से आवाज कर रहे हुए किस प्रकार से हम लोग को हमारे सब कारियों में तुम बिग्nia डाल रहे हो कोई डाठता है कोई फटकारता है कोई निंदा करते हैं कोई मजाक उड़ाते हैं कोई असर नहीं घर घर जा रहे हैं यह दुस्ट लोग ने तो सोच लिया कि अभी इसकी धूलाई की जाए तब ही यह खتم हो गया बहुत जोर जोर से मारा दंडे वार करके पीट रहे हैं उसको और चेतन महाप्रभू नीता निमाई और निताई दोनों हाल जोड़ कर कह रहे हैं जितना मारना हो मारनो जितना मारना मारो एक बार भगवान का नाम ले लो बस मुझे और कुछ नहीं चाहिए दूसरों के कल्यान के लिए इतना उनके मन में उनकी भावना है जितना मारना मरो एक बार भगवान का नाम लो तुम्हारे मुझे भगवान का नाम निकलेगा बस तुम्हारा बेडा पार हो जाएगा इतना आँखों से नैन में से आशु बह रहे हैं कि बार भगवान का नाम लो भगवान के मेरे शरीर के ऐसी अवस्था कर दी है कि मैं पैदल नहीं जा सकता मुझे घोड़ा गाड़ में जाना पड़ता है और सच मुछ में श्री राम किष्णा अहर निश्ष भगवान का नाम और चिंतन करते थे वो चिंतन करते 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 उनका देह इतना कोमल हो गया था मक्खन से भी अधिक कोमल जिन्होंने उनके शरीर को सफर्ष किया वे कहते थे मक्खन से भी अधिक कोमल उनका शरीर था और यहां तक की एक बार एक लूची लूची कहते हैं बंगाल में पूरी को पर हमारे जैसे पूरी बनाते हैं गुजरात में गेहूं के आटे की वहां पर ऐसी बनती हैं उसमें मैदा डालते हैं मैदा डाल करके गेहूं की जो आटे की पूरी जो बनाते हैं बहुत नरम होती है यह जो लूची यह लूची का छोटा टुकड़ा काटते समय श्री राम कुष्ण देयो लूची काट लूची तोड रहे थे लूची तोड़ते समय उनकी उंगली में से खुन बहने लगा, इतनी कोमल उनकी उंगली थी, इतना कोमल उनका शरीर था, अकल पनी हैं, तो श्री राम कृष्ण कहते हैं, इस बार माने ऐसा कोमल शरीर दिया, कि मैं इस प्रकार से निताई निमाई के समान घर गरें, पर फिर भी जाते थे, फिर भी घोड गाड़ी करते थे, भक्त लोग को कहते थे भाई, थोड़ा गाड़ी का प्रबंद कर दे, और भक्त लोग में सब ये, उनके थे, बलराम बोस, बलराम बोस भी थोड़े कंजूस्त थे, तो वे ऐसी घोड़ा गाड़ी ढून के लाते थे, जो सस्ती से सस्ती हो, और सस्ती से सस्ति घोड़ा-गाडि को लाग करके दिया एठ घोड़ा-गाड़ी जाएगी इतनी पुरानी पुरानी घोड़ा-गाड़ी तुटी हुई फुटी हुई और घोड़ा भी विचारा दूहाज पतला जिता चिंता मत कीजी और फिर रामकिष्ट देवाद में मजा करके बोलते थे देखो मैंने उसको बोला था बलराम को गोड़ागाडी कर देना पहले से मैंने कहा था उसका सूरत देखकर कि मैं समझ गया घोड़े की सूरत देखकर गोड़ागाडी को देखकर के नहीं नहीं, कोई चिंता की बात नहीं, मैंने सब तैय कर लिया है, और जो आधी कीमत में घोड़ा काड़ी मिली है, तो उसने वही घोड़ा काड़ी की, और रामकिश्देवाद में बजा कर वाले है, सचमुझ में वही हुआ, आधे रास्ते जाकर के देखा, घोड़ा काड़ी के अपनी जगा पर, खाना नहीं दे रहा किवल चाबू की मार रहा है, घोड़ा का, घोड़ा गड़ी का माली, तो शिरामकिश्देव घोड़ा गड़ी में जाते थे, और कितने घोड़ों में जाते हैं, हरी नाम की लूट करते हैं, भगवान का नाम देते हैं, भरुगान के नाम सुनाते के लिए इश्वर के समर्पित इश्वर में समर्पित होने के लिए आहवान करने के लिए श्री राम कृष्ण घोर कर्म में आवरित हैं और इसलिए स्वामी वेकान ने श्री राम कृष्ण पर जो स्तोतर लिखा श्री राम कृष्ण आरतरिकम प्रति दिन संध् भवबंधन जगवंधन वंदी तुम आए उसमें कहते हैं भंजन दुख गंजन कर्म कठोर दुख भंजन करने के लिए हेशी रामकिष्ण तुम आए लोगों के दुख दूर करने के लिए और कर्म कठोर कर्म किया प्रानाण पर जगत तारन क्रिंतन कली डोर पूरा अपना को अरपन कर दिया इसलिए कहा पिछले वक्त हमने कि उनकी जब अंतिम अवस्था में जब कैंसर हो गया कैंसर के समय डॉक्टर लोगों ने मना कर दिया आप किसी से बात मत कीजिए फिर भी उस अवस्था में बात करते रहे गंटों तक बात करते रहे इतनी पीड़ा होती इतनी व्यथा होती थी कि वे कुछ भी खानी पाते थे पानी भी निलग निगल सकते थे सुजी की जो खिर थोड़ी से दी जाती थी वो थोड़ी सी उतरती नहीं थी उसमें भी खुन आ जाता था इतनी तकलिफ होते थी कुछ खानी सकते थे बोलने में बड़ा कश्ट होता था फिर भी घंटों बोलते थे उपदेश देते थे अंतिम उन्होंने कहा कि तो आये हम आये ही इसी के लिए देह को उत्सर्ग करने के लिए ही तो आगवन इस बार हुआ है अंतिम दिन 16 आगा 66 को जिस दिन महासमादी उस दिन में कोई बहुत दूर से भखताया तो सभी लोगों ने का नहीं उनको बहुत ब्यता है बिल्कुल किसी को मिलनी दियाएगा डॉक्टर लोगों ने मनाई किये फिर भी श्री रामकर्ष्ण ने का नहीं नहीं आने दो आने दो इसका तो जन्म हुआ है हमारा इसी के लिए इस प्रकार से अंतिम दिन तक उन्होंने अंतिम खशन तक कार्य किया और अंतिम बुद को भी जगत के कल्यान के दे दिया इसलिए कहा प्राणा अरपन जगत अतारण जगत अतारण क्रिंतन कलिडोर ये स्वामी जी ने कहा रामकर्ष्ण देवाद अपने जीवन में उदारण के द्वारा श्री रामकर्ष्ण देव ने बताया उनको सब कुछ प्राप्त हो गया था कुछ प्राप्तने को बाकी नहीं था अद्बुत वो परम आनंग में हमेशा लिन रहते थे पर जगत के कल्यान के लिए दूसों के कल्यान के लिए ये कारे में अवीरत कारे करते हैं सुबह इतने तीन बज़े उट जाते हैं दो बज़े उट जाते हैं जब ध्यान करते हैं उसके बाद में लोग सारा दीन भक्तों से बारतालाब करते हैं संध्या आरती के बाद फिर से भगवान के नाम में लीन हो जाते हैं देर तक बात क आए अपने जीवन के माध्यम से वे प्रस्तुत करते हैं और इसी प्रकार से फिर उन्होंने त्यार किया स्वामी विवेकानंद को हमने पिछली चर्चा में कहा देखा किस प्रकार से स्वामी विवेक आनंद भी नरिनाद दत वो भी चाहते हैं कि मैं हमें से समादे में लिन रहूं शीराम कुष्ण देव ने कहा था चीची मैं चाहता था तो एक बड़ा वर्क्ष के समान होगा जिसकी चाहते लाखों लोग शांती प्राप्त करेंगे तु केवल अपने ही मुक्ति की बात करता है केवल अपने ही आनंद की बात करता है अरे ये भी एक स्वार्थ की बुद्धी है तुही वह गीत गाता है ना तुझसे हमने दिल को लगाया जो कुछ है सो तुही है एक तुझको अपना पाया जो कुछ है सो तुही है सब जगे तो वही एक इश्वर विराज माने उसकी सेवा करो तुझो समाधी के वस्था की बात कह रहा है निर्यकल समाधी उससे भी अधिक उच्चा वस्था है कौन सी उच्चा वस्था यह विज्ञान की स्थिती श्राम कृष्ट देव ने एक विशेस सब्द उसके लिए विवार किया वो विज्ञान नहीं जिसे हम साइंस कहते है यह जो विज्ञान कहते है ग्यान के परे जो है वो है विज्ञान विशेस रुप से ग्यान तो इसकी किस प्रकार से वे तुलना करते हैं जैसे किसी ने केवल दूद को दूद के बारे में सुना मातर है पर देखा नहीं है वो है अग्यानी किसी किसी ने दूद को देखा है अपनी नजर से देखा है वो है ग्यानी और किसी किसी ने केवल देखा नहीं दूद को चखा है यह है विज्ञानी विशेश रुप से ज्ञान उसे हुआ है उसका केवल इश्वर का केवल इश्वर का दर्शन नहीं किया उसकी अनुभूती जीवन में कर दी है यह है विज्ञानी तो यह विज्ञानी की स्थिती में लाने के लिए स्री राम किष्ण देव स्वामी विकान को आवान करते हैं और उन्हें भी कर्म में प्रवित करते हैं कहते हैं स्री रामी विकान बोलते हैं मैं कर्म नहीं करूँगा ये जगत कल्यान का काम स्री राम किष्ण देवे नरेन शिक्खे दिवे बहुत बड़े आइस्त थे स्री रामकरुण देव यह लिख दिया नरिन शिखे देवे नरिन उपदेस देगा दरन का सौमी जीन का नहीं नहीं मैं यह सब नहीं जाओंगा मुझे यह सब नहीं करना है श्री रामकिष्ण के तू क्या रहे तू क्या रहे तेरी हड्डियां काम करेगी करना ही पड़ेगा करना पड़ा बाद में स्वामी विवेकान को स्विकार करना पड़ा होर करमयोग किया शिव गयांसे जीव से वका जो आदर्स श्री रामकिष्ण देव ने दिया था उस लाद में राम किष्री मिश्रीन की स्थापना की प्रस्तित कि और वहां आत्मन रुंक्र्षार्तम जगधिटायच यह आदर्श रखा और अपने शिश्यों को भी राम किष्री मिश्रीन करने के लिए बहुत कम लोग का मन इस प्रकार का है कि वह 24 घंटा 355 दिन सारी जिन्गी कुछ ऐसे आते हैं आउसर एक दो साल के लिए भी यह कोई कर सके तो बहुत बड़ी बात है केवल जब दियान ले करके कितने दिन रह सकेंगे दो दिन दस दिन पंदरा दिन बीस दिन उसके बाद में संभो नहीं है रामकृष्ट मिशन में तो बहुत प्रकार के लोग आते रहते हैं तो हमारे या एक ब्रह्मचारी आया तो उस समय स्वामी विरेश्वर अननजी रामकृष्ट मट मिशन के दस्वे परमाध्यक्षर किया गया था चार योग हैं भक्तियोग, राज्योग, ज्ञान योग, करमे जिसको जो योग अच्छा लगए उसका पारण करे श्रेस्ट तो यही है चार योग का समन में हो जाए पर फिर भी कोई बात नहीं जिसको जो योग अच्छा लगए परन्तु कर्मयोग सबके लिए कमपसरी है सेवा तो करनी ही पड़ेगी सारा दिन फिर सुबह तुमको राजयोग अचले तो राजयोग करो भक्तियोग अचले भक्तियोग अचले लगए ग्यानयोग करो तुमको दीश्वर में आरदना नहीं करनी है अद्वईत विदानत के साधना करनी है अहम ब्रह्मास में कोई बात नी तुम मंदिर में मत जाओ चलेगा काम करना पड़ेगा सेवा करनी पड़ेगी शीव ग्यानसी जीवसरी यह करनी पड़ेगी करमयोग उन्होंने कमपसरी कर दिया अब एक ब्रह्माचारी था वो बनारस में होस्पिटल में इतना बड़ा शीव ग्यानसी जीवसरी वका इतना बड़ा प्रकल चल रहा था पर ये ब्रह्माचारी ने कहा नहीं नहीं मैं यह सब घरबाद छोड़ करके आया हूँ अरे वहाँ पर भी तो काम करता था यहाँ भी काम करता था तो क्या हो गया नहीं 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 मैं काम वह नहीं चोड़ा हूँ मैं तो साधना करने के लाया हूँ सेवल दिन राज जब ध्यान करूँगा ये सब कायब वह मेरे से नहीं होगा ये इसके लिए मैं नहीं आया हूँ मैं अपना टाइम वेस्ट करना नहीं चाहता हूँ पहले तीन लोगों ने बहुत समझाया नहीं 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 मैं जो वो श्यू ग्यान से जीवसरा है ये सब कुछ नहीं मैं केवल राजियों के साथ नहीं करूँगा केवल ध्यान करूँगा और ये करूँगा और कुछ नहीं तब स्वामी तुरिया नहीं माझे के ठीक है यदि तुमको सचमूच में ही आत्म साक्षातकार की इतनी व्याकुलता है और सचमें तुम साधना मेलीन रहना चाहते हो और सचमूच चीदी तुमारा मन उसके लिए तयार है तो फिर तुमें साधना में डूप जाना चाहिए साधना मेलीन हो ठीक है तुमारे लिए कोई काम नहीं जाओ बस उसके लिए एक अलग से कुटिया बना दी गई छोटा सा कमरा दे दिया गया उस कमरे में रहो तुमारा भोजन हम खिडकी से हम डाल देंगे वो अंदर किसी से बात नहीं करना किसी से मिलना नहीं दिन रात बस केवल साधन भजन करो केवल ध्यान करो किसी से मिलना नहीं किसी से बाचित नहीं केवल बस वो थाली तुमको दे दी जाएगी, दो बार खाने को और किसी से मिलना नहीं है, ब्रमचारी बड़ा खोश हो गया, एकदम, बस ऐसा चला, पहले दिन, दो दिन, तीन दिन, तीन दिन के बाद, चौते दिन देखा, अब कितने दिन रहेगा ब्रमचारी, किसी से बोलने के तो मने है, जब ध्यान कितना करेगा, पहले दिन में तो पूरा एकदास हो गया, कोटा, चौबिस गंटा कहा करेगा, दो तीन दिन तो चला, तीन दिन के बाद, चौते दिन तो देख रहते क्या होता है ब्रह्माचारी किड़की के पास आकर के ओ छोटी चीडिया है उसके साथ बात कर रहे हैं नहीं रहे पाता है अब जाकर कि तुरियाज में उसकी चुटेईये पकड़ी, चुटे यह पकड़ करके फिर बोला अच्छा हमारी मन की प्रवुद्ती ऐसी है वो अंतर मुखी बनना इतना सहज ने लग काम में, चुटे यह पकड़ को उसको काम में लगा दिया तो इस प्रकार के बहुत प्रकार के ब्रमचारी आते रहते हैं बहुत प्रकार के अनुवव होते रहते हैं तो दिरे दिरे वे अनुवव से समझते हैं स्वामी वेका न यह सब समझ कर ही एक कर्मयोग की बात कई भगवान श्री कृष्ण जानते हैं बड़े साइकलोजिस्ट हैं अर्जुन को भी जानते हैं अर्जुन करता मैं सब कुछ छोड़ चाड़ करके मैं तो केवल भिक्षा विति ग्रहन करूंगा अभी बोल रहा था युद्ध करूंगा फिल नहीं नहीं मैं वह सब किसी युद्ध वगरनी करूंगा मैं बिक्षा और शिक्रिश्ट समझ गये ये सब प्रकल्प सब प्रलाभ है बकरा है फोड़ा फोड़ा इसको धीरे धीरे करके डोस दिया पहले तो शॉक ट्रिट्मेंट दिया अभी कर्म योग ने समझा रहे हैं बिना कर्म के कोई नहीं रह सकता और इस प्रकार से समझा रहे हैं कर्म की महता को समझा रहे हैं अधिकांश लोगों के लिए कर्मयोग बड़ा आवश्क है कुछ लोग ऐसे हैं जिनका मन तयार हो चुका है हजारो हजारो जुन्मों के कर्मों के फलसुरूप अभी उनका मन इतना उनकी चित्त शुदी हो गई अब उने कोई कर्म की आवश्कता नह उनका मन सहज अवस्था में ही इश्वर में लिन रहता है वे सचमुछ वे राजयोग या ग्यानयोग की साधना के एकदम परिपक्वरूप हैं उनको कर्म की लिए कोई आवश्कता नहीं ये बात सच है पर ऐसे बहुत बिरले होते हैं पर स्री कृष्ण भगवान कहते हैं ऐसे लोगों को भी जिनको इस प्रकार से ग्यान की प्राप्ति हो गई है उनको भी कर्म में प्रवित होना जाए क्यों उनको देख करके लोग सिखेंगे नहीं तो वो भी ये तो निवृत हो रहे हैं इसलिए कि उनको प्रविती की कोई आवश्कता नहीं पर दूसे लोग निवृत हो जाएंगे उनको आवश्चत होने के बावजुद अरे महान लोग जब इस प्रकासे निठले बैठे हैं तो हम क्यों काम करें वो यह नहीं समझ पारें कि निठले नहीं बैठे हैं वो बैठे बैठे ध्यान कर रहे हैं प्रातना कर रहे हैं जगत के कल्यान में रत ह सकता है और सारा दिन कारे करके भी कोई जगत का हीद कर सकता है यह सवामी करने का परंतु यह जो अज्ञानी जन है वे यह समझ नहीं पाते और इसलिए श्रीकृष्ण भगवान कहते हैं कि इन लोगों को भी अपने उधारण के द्वारा कारे में लगना चाहिए पहले ज्ञ ग्यान की प्राप्ति के लिए कर्म करें कर्मयोग का अच्रण करके कर्मयोग का आच्रण करते रहें और ग्यान की प्राप्ति करें ग्यान की प्राप्ति के बाद भी लोग संग्रा के लिए लोगों के समक्ष उदाहर्ण प्रस्तूत करने के लिए कार में रत रहें स्वामी विवेकानन ने फिर वही किया श्री रामकृष्ण देव ने जो कहा था उसी प्रकार से स्वामी विवेकानन ने अपने जीवन में करके बताया कितने कर्म अक्षिल कर्म में रत रहे फिर भी अलिप्त रहे फिर भी अपने गुरू के नाम से, प्रेसिडेंट खुद नहीं बने, जितना पैसा जो कुछ भी उन्होंने कठा किया था, बहुत कड़ी मेहनत करके, इस जगत के कल्यान के लिए, जो कुछ सिवा प्रवुतियों के लिए, सब सारा पैसा स्वामी ब्रमाने जी माज को दे दिया, जैस तुझे सब कुछ दे करके मैं फकिर बन गया, जिसकी बात हमने पिछले सप्ता में की थी चर्चा, और यहां पर क्या करते हैं, स्वामी विवेकान भी उसी प्रकार से, सब भार दे देते हैं, अपने शिश्यों में अपने गुरु भायों को, और इस प्रकार से अलिप्त हो पुराना मंदिर है, जो पुराना मंदिर, मठ आफिस जो है, अभी का जो नया मंदिर है, बड़ा नया मंदिर, उसकी पीछे मठ आफिस है, उस मठ आफिस के पीछे, मठ आफिस के ऊपर, दुमजले पर एक चोटा सा मंदिर है, पुराना मंदिर, जहां पर स्वामी विवेक भानन ने जरु आजा बंध करके तीन घंटा ध्यान किया क्या बातचित उन्हों ने की राम किष्डिव सें नहीं पता फिर उसके बाद नीचे उतर आये उसके बाद में दोपर को महाें पर उन्होंने उन्हों ने वेदिक विद्या लेए की स्थापना करने की बात कही प्रेमानजी माराश को इस प्रकार से किस प्रकार के कारे करना होगा उसके निरदेश दिये फिर आकर के सामको जब प्राइट संध्या आरति का समय हुआ तब जा करके अपने कमरे में गए और फिर ध्यान में लीन होगै ध्यान के पंक्खों पर उड़ करके इस लोग को उन्होंने छोड़ दिया परंतु ये अंतिन दिन भी वे कारे करते रहे तो ये मानस्वामी वेका ने अपने एक्जामपल के द्वारा उदाहरण के द्वारा एक प्रसुत किया उसी प्रकार से मा शारदा देवी ने मा शारदा देवी ने अभी उसी प्रकार से भोर कर्म किया पर अनासक तरह करके कर्म करती है कितना कर्म किया सुबे से तीन बज़े से उट करके जब ध्यान करना फिर उसके बाद पूजा पार्ट करना चाहे उद्बोधन भवर में हो तब चाहे नोबत खाना में रहती हो तब चाहे जहरामबटी में रहती हो तब सबी समय हम देखते हैं अविरतकार है सुबह से लेकर उठकर बरतन मानना उस समय चुला तो इस प्रकार करनी था अब इस हम लोगो गैस का चुला है गैस का चुला है थोड़ा सब दिया एकदम चुरतुरत चुला सुरू हो गया बर्नर के द्वारा परन्त उस समय ये लकडी के द्वारा चुला बनाना पर देख लकडी के द्वारा चुला बनाया उसके लगड़ी का चुला, उसको जलाया, उसके बाद में गेहों को आटा आटा बनाया, रोटी बनाया, कितनी सारी रोटी अलगती थी, अलग अलग प्रकार के रोटीयां, अलग अलग भक्तों के लिए, नरिन के लिए मोटी रोटीयां, दूसरे भक्तों के लिए पतली बोजन बनाना भोजन कराना स्री रामकृष्ण को बोजन बना स्री रामकृष्ण को की सेवा करना जब तक वे जीवित थे तब तक और जब नहीं जीवित थे तब उनके फोटो की पूजा करना उसी प्रकार से जिस प्रकार से उनकी पूजा करते थे उसी प्रकार से उनकी शाप्रदान करना गूरू के समान फिर शिशो को मंतर दिख शाद में शिशो को खुदी की अपने हाथ से खिलाना और फिर उसके बाद पुरे राम क्रिश्मिशन के इतने बड़े कितने सारे कारे कितने सारे भक्त कितने सारे सन्यासी सब मां के पास मारदशन लेने के लिए आ चिनाते हैं और मा उनका उत्तर, बताती है किस प्रकार का डिक्टेशन देती है, मा तो खुर लिख नहीं पाती थी, डिक्टेशन देती है। उनके प्रतिनीति के रूप में ब्रह wärमचारी फिर बाद में उनके सेवक लेटर, उपत्र का उत्तर देते हैं। सारे संस्ता इतनी बड़ी संस्ता रामकिष्णित का संचालन करती है यह घोर कर्मे रात तक सुबे से लेकर रात तक अवीरत कारी करती रहती है और अधिकांस कारे सांसारिक कारे कुछ लोग आ करके बड़े आश्चे चिकित हो जाते थे हम तो आया थे जगदंबा के दर्शन करने माद दुर्गा देवी क्या देख रहे हैं गाओं की महिला के समान एक दम साधान महिला के समान बरतन मानने कप्ड़ा धो रहे हैं यह कर रहे हैं दिखने भी साधान गावा बैटते थे और माई इतना बड़ा घुंगट डालती थी इतना बड़ा घुंगट किसी के साथ नहीं थी किसी के पाई वो संभोव नहीं था कि उनके चेहरे का एक एक जलक भी दिखे लज्जा पटा वृते नित्यम शारदे ग्यान दाई के सामी अभेदान जी माई ज विट न शुपा के रखा एक जा एक बार एक भाक्त ओने का मा कर देखता हूं कि आप तो एक दम घोर माया में लिपते हैं होर जाहमाया में लिपते हैं इंग टे CT a전 मा ने बड़ी सहत्ता से एध्ना से क्या कर द्यूंज माया हूं प recruit भक्त समझ नहीं पाई Komma माया स्वय क महा माया में रहके हुए महा माया का खेल दिखा रही है माने उतने ही का क्या करूँ मैं खुझ जो माया हूँ पर ये मा माया में महा माया स्वयम एक प्रकार का मानो एक भुमिका आदा करे तब एक भक्त से नहीं रहा गया मा इतना कठोर परिश्रम तुम करती हो इतना दुख तुमने सहन किया कितना दुख किसी भी व्यक्ति के जीवन में इतना दुख नहीं हो सकता जितना मा शारदा के जीवन में दुख है दुखी दुखी रही दुखी दुखी रही दुखी दुखी रही इतने प्रकार के विपतिय इतने प्रकार के दु उनको कष्ट जेलने पड़े मानों दुखों का अंत नहीं है विपत्ति का अंत नहीं है काम का अंत नहीं इतना घोर कठोर परिश्रम किया घोर पठोर परिश्रम अंतिन दिन तक कर रहे हैं अंतिन व्यात्रा तक तब किसी ने कहते हैं मां इतना तुम कठोर परिश्रम कर रहे इतना तुम भोग रही हो राधु ने कितना परिशान किया पगली मामी ने उनको कितना परिशान किया जलती लगली लेकर के मानने दोड़ रहे है राधु बैगन मार रही पीठ पर कितने लोग किस प्रकार से उतना सता रहे हैं उनको कितनी प्रकार से उनको परिशान कर रहे हैं मा को उसके भीतर भी मा सांत स्वस्त है और फिर जब इतना सब कर तब भक्तनी का मा तुम इतना सारा सहन क्यों कर रही हो तो मा ने एक ही वाक्य में सब पूरा उतर दे दिया बेटा उदाहन प्रस्तुत करने के लिए जितना करना चाहिए था उससे धेर अधिक मैंने करके दिखाया है धेर अधिक उदाहन प्रस्तुत करने के लिए जितना मुझे करना आवश्चक था उससे धेर अधिक मैंने करके दिखाया सच पूछ में यह जो बात यहाँ पर कही भगवान श्री कृष्ण ने कि अपने उदाहन के द्वारा वे प्रस्तुत करते हैं किस प्रकास से कारे करते हुए अव भी अविरत कारे करते हैं विरत होने के बदले अविरत कारे करते हुए दूसे लोग को यह हम देखते हैं श्राम कुछन देव माशारदा दीवी स्वाम वेकानन के उनके जीवन में घोर कर्म कर रहे हैं अनास्त परन्तु अनास्त भी बनी हुई है परन्तु घोर कर्म कर रह वे मानो उदान प्रस्तुत करती है कि संसार में किस प्रकास रहा जा सकता है संसार के कार्यों को करते करते भी संसार की कितनी सारी जंजटे ही जंजटे जंजटे ही जंजटे हैं ग्रोस तास्रम में तो इन जंजटों के भितर रहते हुए भी इतना सारा कुलाहल, इतना सारा आवाद, इतना सारा शोरगुल उनके घर में रहता था, परिवार में रहता था हम लोग कहतें कि भई घर में तो पुरा परिवार में है तो महाभारत मचा रहता है, कैसे भगवान का नाम ले मा शार्दा का परिवार कैसा केता भयंकर कुलाल हो रहा है उद्वदिन भवन में है उपर में और उपर एकदम इधर तो पगली मामी रोजोर से चिला रही है तो मार पिट कर रही है राधू जित कर रही है उनकी लड़की मुझे अफिम क्यों नहीं खिलाया मुझे अफिम क्यों नहीं दे रही हो वो अलग परेशान कर रही मा को वो चिला रही है उदर गुलाप मा जोड़ जोड़ से चिला रही है इदर नलीनी और मा को दोनों भतीजियां एक दूसरे से जगल रही है मानो शोर मचा हुआ है माह भारत का युद्ध माह भारत का युद्ध जिस प्रकारत का मचा हुआ है उसके बीच में भी मा शारदा देवी शांत बैठी हुई वहले अशांति किसको बोलते हैं मुझे मालूम ही नहीं पड़ा आज तक और उसके बाव ऐसे सब कोलाल के बीच में ऐसे सब इतने सारे सारे संसार की जंजटे और इतना सारा आवाज इतना शोरगुल इसके भीतर में माह शांत बैठी हुए कहती हैं मैं एक लाख जब करती थी एक लाख जब करती थी इस तिने बावजुद और हम लोगों को थोड़ा सा भी कहने को कहा कैसे जब करेंगे मकान में परिवार में तो इतनी आशान्ती है इतना कुलाल है इतना शोरगुल है उसमें कैसे हैं भगवान का नाम ले सकते हैं तो यह सब हम लोग बहाना बाजी करते हैं इसलिए भानाबजे हम न कर सकें मा शारदा ने करके दिखाया मा शारदा का जीवन पढ़ लिजे करके उन्होंने दिखाया इतना सारा काम करते हुए भी भगवान का नाम लिया जा सकता है इतना सारा कारे करते हुए ना सकते हुए दिखिया जाए उस परमतत्व की आरे को छोडने की कोई आवश्यक्ता नहीं है। तो वोकर्म योग करते करते भी उस परम सिद्धी के अवस्था को प्राप्थम कर सकते हैं। यह मानो माश राड़ाद दिवी स्वामी विवेकान शी रामकिष्ण नंके गुरु भाई स्वामी विकान के गुरु भाई, रामकर्षने के सिश्य, उनके ग्रोष्त भक्त, उनके सन्यासी सिश्य, यह सब अपने जीवन के द्वारा डिमोंस्टेट करते हैं, मनों एक्जाम्पल, उधार्ण प्रसुद करते हैं कि इस प्रकार से जीवन में करते हुए भी उस परम्तत को प्राप्त कर सकते हैं, और दूसरे लोगों को वे विरत नहीं करते कर्म से, उनका अनुचित मारदर्शन नहीं करते हैं, क्या सब कारी काम कर में पड़े हुए हो, क्या होगा, अरे दुनिया तीन काल में मित्या है, यह काठ विदान्द, ब्रह्म सत्य जगन मित्या, सब तो मित्या है, पर उनी लोगों को बोला जाचा, जब सब मित्या है, तो आप खाना वना छोड़ दीजी, नहीं, खाना तो सत्य है, खाना सत्य है, उसमें तो हम देखेंगे, रोटी कैसी है, कच्ची होगी रोटी, तो जोड से चिल लाएंगे, क्यों हमको कच्ची रोटी द चलने का और सारे जगत को चलने का प्रपंश किया केवल मुझ से कहा ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या वह तो किसकी स्थिति है जिसको अपने देह का भान नहीं फिर वो भिख्षा लेने नहीं जाएगा भिख्षा उसके पास आएगी है अजगर करेन चाकरी अजगर कभी चाकरी नहीं करता किसी एक पढा रहता है मस्त पढा रहता है और लोग उसके पास आकर दे जाते हैं उन advancing काने के कोई आवश्च्छ न करकूं नहीं नहीं को इस प्रकार को मूप्रत ना करते रहे जिनकी ऐसे उच्च अवस्था नहीं है वे और जिनके ऐसी उच्च अवस्था नहीं है वे ये दिक दुसरों को कहें रहे क्या है सब काम मम लगाया जगत का लियान का काम वे सब क्या है सब चक्कर है सब तो माया है माया दुनिया तो तीन काल में मिथ्या है ये मिथ्या कारे क्यों कर रहे हैं तो यह मानो ये ठीक नहीं होगा अनुचीत होगा शिक्रिष्ट भगवान कहते हैं अनुचीत है इतना ही नहीं यदि जिसकी इस प्रकार की अवस्ता हो गई है कि जिसको अब उसको कारे के कोई आवशक्ता है ज्यानी हो गया है परम सिद्धी के प्राप्त कर लिया है अब उसको कोई कर्म के आवशक्ता नहीं कोई साधना के आवशक्ता नहीं उसको भी चाहिए कि वो फिर भी जगत के कल्यान के लोक संग्रह के लिए कारे करे अपने जी करके कई लोग के मन में यह भ्रामक धारणा है कि हम लोग जो कुछ भी कारे ग्रोस्त लोग को धारणा है कि हम तो ग्रोस्त हैं और हम लोग तो कारे कर सारा दिन हमको तो संसार का कारे करना रहता है इसलिए हम तो कभी भी मुक्ति के प्राप्ति के अधिकारी नहीं हो सकते हैं इन्होंने मानो अपने जीवन का उद्देश शेखो बैठे हैं ये लोग सन्यासी लोग अरे कहां तो उनको जब ध्यान कारे दिन राद जब ध्यान करना चाहिए कृतन करना चाहिए रामकृष्ण देव के समान और कहां तो रामकिशन देखान या यह होते हैं ने कि बावजुद भी यह दिन रा सारा सारा दिन काम करते हैं केवल दिन में दो बार ही जब ध्यान करते हैं यह मानो गलत फैमी उनके मन में होती है और उस गलत फैमी से दूसरों को भी गलत फैमी में डालते हैं और कभी-कभी तो जो नए ब्रमचारी आते हैं वे भी गलत्थे में पढ़ जाते हैं और वे भी इस प्रकार से उनका वे भटक जाते हैं आये थे यहां पर सिवग्यान से जीव सवा करें और फिर इस प्रकार से दूसरे लोग भटका देते हैं क्या रहे इसके लिए तुम लो कर लेगे अरे वो सब्जी काटना और ये सब्जी काटना ये अलग है ये इश्वर के लिए सब्जी काटना है और इश्वर के भक्तों के लिए काटना है वहाँ पर अपने स्वार्थ के लिए है और दूसरा ये वातावरन जहां पर की ये महायग्य चल रहा है तो ये कारे और बाहर का जो कारे वो एक नहीं है वहाँ पर यहाँ पर जितना होए परमार्थ के लिए कारे हो रहा है वहाँ है सब कुछ स्वार्थ के लिए इतना ही भर भेद है और उसमें बहुत बड़ा भेद हो जाता है तो इसलिए यह जो किछ लोग भ्रहाम भ्रहम में डाल देते हैं इसलिए ش्री कृष्टन Св Brahm कहते हैं भगवान श्री कृष्टन कि ज्यानि पृरुष को चाहिए कि कर्मों में आसकती वाले अज्यानों की बूद्धि में भ्रहम उत्पन करें अर्थात कर्मों में अश्रद्धा उत्पन्ना करें किन्तु स्वयम परमात्मा के स्वरूप में स्थित हुआ सब कर्मों को अच्छी प्रकार करता हुआ उनको भी वैसे ही कराए नबुद्धी भेदम जन्येद अज्ञानाम कर्म संगी नाम जोशे सर्वकर्मानी विद्वान युक्ता समाचरन इस प्रकार का यह महत्व पुण्श लोग की हमने चर्चा की इसके बाद की चर्चा हम लोग अगले रिवार को करेंगे आज यहीं पर समाप्त करें